One by six of the class student, जो वन बाई सिक्स जो बच्चे हैं क्लास में आर अबो average, ये जो बच्चे वन बाई सिक्स जो भी बच्चे हैं इस क्लास में उसका वन बाई सिक्स हिस्सा क्या है, above average. One by four are average, one by four जो भी आपके स्टूडेंट्स हैं वो क्या है, average है। एंड रेस्ट है, और जो बचे हुए हैं क्या है बच्चे, वो बिलो average बच्चे हैं। If they are forty eight students in all, अगर क्लास में फोर्टी एट बच्चे हैं तो how many students are below average in the class. हमें देखिए ये दिया है वन बाई सिक्स कैसे हैं, अबो average, ये वन बाई फोर average है, हमें पता नहीं बिलो average क्या है, तो हमें बिलो average निकालना है। इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम स्टेटमेंट लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, हमारे क्लास में कितने बच्चे टोटल हैं, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, फोर्टी एट, यहाँ दिया है forty eight equal to forty eight. Total students कितने हैं, फोर्टी एट। अब देखिए ये वन बाई सिक्स दिया है, कितना दिया है, अबो average, तो यहाँ पर लिखिए above average student, above average student, above average students कितने हैं हमारे पास, वन बाई सिक्स हैं, कितने हैं, वन बाई सिक्स इन टू, क्यों, क्योंकि हमें ना वन बाई सिक्स क्या दिया है, ये हमारा देखिए हमारा क्या है, ये रेशियो में वन बाई सिक्स, तो हम इसे टोटल में से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वो बच्चे कितने हैं वन बाई सिक्स। तो अब सिक्स से काटे, सिक्स के टेबल में फोर्टी एट कब आता है, एट बार में, तो एट स्टूडेंट्स, तो हमारे आठ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अबो average हैं। फिर कितने दिए, वन बाई फोर average, तो average students equal to average students कितने होंगे, वन बाई फोर को भी फोर्टी एट से मल्टीप्लाई करेंगे, one by four into forty eight, तो हमें पता चलेगा कि कितने average स्टूडेंट्स कितने हैं। देखिए फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो ट्वेल्व स्टूडेंट्स। अब इन्हें पूछा बिलो average बच्चे कितने हैं, तो बिलो average स्टूडेंट, इसका कोई रेशियो दिया ही नहीं है, तो below average student equal to, आप क्या करेंगे, आपको पूरे बच्चे पता है टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, तो लिखिए टोटल स्टूडेंट्स, अगर आप पूरे बच्चों में से माइनस करेंगे किसको, आपको पता है अब above average student, above average students plus average student, आप average स्टूडेंट्स देखिए आपने अब एवरेज पता कर लिए, कितने आए, आठ आए, एवरेज स्टूडेंट्स बारह है। अगर दोनों को प्लस कीजिए और टोटल से माइनस कीजिए तो आपको पता चलेगा कि क्लास में बिलो एवरेज स्टूडेंट्स कितने हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, बस स्टेटमेंट लिख दिया है, चाहे तो डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते थे, बट स्टेटमेंट लिखिए तो आपको ना टेंथ में भी हेल्पफुल रहेगा कि आपको स्टेटमेंट लिखने की प्रैक्टिस रहेगी। तो टोटल स्टूडेंट्स कितने थे हमारे, फोर्टी एट थे, तो उसको किससे माइनस करेंगे, अब वो एवरेज स्टूडेंट कितने हैं हमारे, आठ प्लस एवरेज स्टूडेंट कितने हैं, बारह, तो कितने हो गए हमारे फोर्टी एट। फोर्टी एट को माइनस करेंगे हम, एट प्लस ट्वेल्व कितना हो गया, ट्वेंटी, तो माइनस करने पे हमारा कितना आ रहा है, दोनों को माइनस कीजिए, एट प्लस ट्वेल्व कितना हो गया ट्वेंटी, और फोर्टी एट से माइनस कीजिए कितना आएगा, तो ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट स्टूडेंट्स क्या है हमारे, बिलो average.